नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की भर्तियों को लेकर क्या बड़ी खबर आ रही है और सुबह से जो अफवाहें चल रही हैं उसके बारे में भी चर्चा करनी बेहद जरूरी है। इसके अलावा क्योंकि साथियों आज का जो सबसे बड़ा सवाल है वो है ग्रुप सी और ग्रुप डी भर्तियों का रिजल्ट। लगभग ग्रुप डी का तो कम है, लेकिन ग्रुप सी के जो पच्चीस हजार पदों के लिए रिजल्ट आना है उसका इंतजार युवा पिछले चार पांच दिन से टकटकी लगाए हुए कर रहा है। अब साथियों, कल के वीडियो में हमने आप तक जानकारी पहुंचाई थी कि रिजल्ट अभी तैयार नहीं हुआ है, रिजल्ट तैयार होते ही अपलोड हो जाएगा और आपको कहीं देखने की जरूरत नहीं है। जैसा कि माननीय चेयरमैन हिम्मत सिंह जी कहते आए हैं कि ऑफिशियल वेबसाइट पर आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। लेकिन आज सुबह एक अफवाह उड़ी थी, वो अफवाह आपने देख भी ली होगी साथियों। ये चेयरमैन साहब के द्वारा इसके बारे में फेक अलर्ट भी जारी किया गया है। इस फेक अलर्ट के दो नोटिस मैं आपको दिखा रहा हूं। ये दोनों ही नोटिस चेयरमैन साहब के द्वारा जारी किए गए थे, लेकिन, लेकिन इनमें क्या बदलाव किया गया है वो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। साथियों, ये जो जानकारी दी गई थी कि छप्पन सत्तावन का रिजल्ट जारी हो गया है, ये जानकारी गलत थी क्योंकि रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। रिजल्ट जब भी जारी होगा सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ऐसा साथियों अब से पहले भी ऐसा ही हुआ है, जब जब रिजल्ट जारी होता है तो ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जारी किया जाता है। लेकिन अब अफवाहों का दौर गर्म है क्योंकि रिजल्ट आने वाला है, तो कोई कुछ भी अफवाह चला देता है कि रिजल्ट जारी हो गया। इसके बारे में चेयरमैन साहब ने अपने जो पेज के ऊपर कहा है, फेसबुक पेज पर भी कह रखा है, देखिए, आप सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि सोशल मीडिया द्वारा परीक्षा परिणाम को लेकर फैलाई जा रही खबरें गलत एवं तथ्यहीन है। आयोग द्वारा अभी कोई परिणाम जारी नहीं किया गया है, ऐसी खबरों पर विश्वास ना करें। आयोग परिणाम जारी करने हेतु तेजी से कार्य कर रहा है। और आप सभी से अनुरोध भी किया गया है कि आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ही आप परिणाम देखें, वहां ही आपको जब भी परिणाम जारी होगा वो मिल जाएगा। लेकिन इसमें साथियों पहले वाली पोस्ट में ये यहां से देखिए, ये जो चेंज है वो देखिएगा, जल्द ही आप सभी को इसके सार्थक परिणाम देखने को मिलेंगे, ये बात कही गई है। उसके बाद कुछ देर बाद ये इसमें एडिट किया गया है।
और ये एडिट जो किया गया इसके मायने आप अपने अनुसार लगा सकते हैं। आयोग द्वारा सभी प्रक्रियाओं को पूर्ण करने के पश्चात जल्द ही परिणाम जारी किया जाएगा। यानी कि जो भी रिजल्ट की प्रक्रियाएं हैं वो पूर्ण करने के पश्चात बहुत जल्द आपका रिजल्ट देखने को मिलेगा। ये माननीय चेयरमैन हिम्मत सिंह जी के द्वारा कहा गया है। अब अफवाहों का दौर गर्म है साथियों, हर जगह से न्यूज आ रही है। एक ये न्यूज आई है कि कैंडिडेट व्हीकल पार्किंग ऐड हो गई है। जो मैं और भी जानकारी देना चाहता हूं साथियों, जो अभी अभी अपडेट आए हैं वो भी आपको दिखाएंगे। अब ये कैंडिडेट व्हीकल जब पार्किंग की व्यवस्था की गई है तो आप समझ सकते हैं ये शपथ ग्रहण समारोह की जो तैयारियां चल रही हैं वहां की एक फोटो है। अभी अभी एक नोटिस और आया है, ये नोटिस आपको देखना बेहद जरूरी है साथियों। वो नवनियुक्त उम्मीदवारों का मेडिकल करवाने के लिए जो आदेश दिया गया है और डेट दी गई है चौदह दस दो हजार चौबीस, आज की ही डेट बताई जा रही है साथियों। आपको पता है ऐसा नोटिस शुक्रवार को भी जारी हुआ था, शनिवार और रविवार की छुट्टियां भी रद्द कर दी गई थी। अब इसमें एक बार फिर से जो ये बताया गया है कि ग्यारह दस को ज्ञात हुआ था, इनको जो जानकारी मिली थी, उसके बाद बारह और तेरह को जो मेडिकल टीमों के लिए गठित करने के लिए आदेश दिया गया था, उस आदेश को बाद में वापस ले लिया गया था। अब क्या किया गया है, आप सभी आज दिनांक चौदह दस दो हजार चौबीस को अपनी ड्यूटी पर उपस्थित रहें ताकि नवनियुक्त उम्मीदवारों का मेडिकल कार्य सुचारू रूप से किया जा सके। ड्यूटी समाप्ति उपरांत भी निम्न हस्ताक्षर की स्वीकृति के बिना कोई भी अधिकारी कर्मचारी ड्यूटी छोड़कर ना जाए। यानी कि साथियों देर रात तक मेडिकल करवाए जा सकते हैं। जो इस नोटिस में लिखा गया है उस आधार पर यह जानकारियां हम बता रहे हैं। अब बात करते हैं इस नोटिस की पुष्टि की। साथियों जहां तक इंफॉर्मेशन मिल रही है नोटिस सही हो सकता है, लेकिन हम इस नोटिस की अभी पुष्टि नहीं कर रहे, क्योंकि हमने, हमने इस नोटिस की पुष्टि के लिए जहां संपर्क साधा था वहां से आप ही रिप्लाई नहीं आया है। वो रिप्लाई आने के बाद भी हम टेलीग्राम पर आपको जानकारी बता देंगे। लेकिन फिलहाल ये नोटिस जिस हिसाब से जो बताया जा रहा है, कुछ इनपुट मिले हैं, लेकिन साथियों जब तक जब तक पक्का प्रूफ नहीं मिल जाता ऑफिशियल रूप से, या फिर हम कहें हमारे जो सूत्र कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए जहां से हम कंफर्म करते हैं वहां से जब तक कंफर्म नहीं होता तब तक हम इस नोटिस की पुष्टि नहीं करते। लेकिन अगर नोटिस सही है तो इसका मतलब यह है कि आज आपका रिजल्ट जारी हो रहा है। लेकिन अब रिजल्ट जारी होगा नहीं होगा इसके बारे में नहीं कह सकते, क्योंकि ड्यूटी तो 12 तारीख को भी लगा दी गई थी, 11 तारीख को ऐसा नोटिस आया था, उसके बाद 12 को सुबह 8 बजे से ड्यूटी लगा दी गई थी, लेकिन क्या रिजल्ट आया? जी नहीं। तो रिजल्ट कब आएगा वो ऑफिशियल वेबसाइट पर ही देखना पड़ेगा साथियों। और जो बातें मैंने कल बताई थी कि कल दिन तक तो आपका रिजल्ट आ ही लेगा साथियों, कल नाइट इंक्लूड नहीं कर रहे थे हम, कल दिन की बात कर रहे थे और आज की, आज का दिन और आज की रात है।
तो ये अपडेट था साथियों, आज का दिन का जो घटनाक्रम चला है वो सब अफवाहें या सब जो लिस्ट है ऐसे ही वायरल होती रहती हैं, उन वायरल लिस्टों से थोड़ा बचें। और जो भी अपडेट होता है, अगर आपके पास कोई अपडेट भी आता है तो आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आप खुद भी पुष्टि कर सकते हैं। आप समझदार हैं, इतने तो पढ़े लिखे आप हैं भी। ऐसे ही और जो भी खबर होगी वो आप तक पहुंचाते रहेंगे। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।